Hey friends, welcome back to my channel the home baker. आज मैं आपके साथ हाफ़ के जी chocolate cakechocolate cake की रेसिपी और डेकोरेशन शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए मैंने चॉकलेट प्रीमिक्स का यूज़ किया है। 180 ग्राम प्रीमिक्स को मैंने 5 इंच के केक टिन मोल्ड में बेक किया है 180 डिग्री सेल्सियस पे 25 मिनट के लिए। और ये देखिए बेस एकदम रेडी है, जाली भी कितनी सुंदर आई है। और दोस्तों कई लोगों की शिकायत होती है कि जब वो केक स्पॉन्ज बेक करते हैं तो जो उनकी ऊपर की लेयर होती है स्पॉन्ज की, वो बहुत ही स्टिकी सी हो जाती है। तो दोस्तों याद रखिए कि जब भी आप केक स्पॉन्ज को बेक करते हैं तो आपको उसका बैटर बनाते वक्त बहुत ज़्यादा ऑयल का यूज़ नहीं करना है। अगर आपने स्पॉन्ज में एक्स्ट्रा ऑयल डाला हुआ है ना, तभी आपकी जो स्पॉन्ज की जो ऊपर की लेयर होती है वो बहुत ही स्टिकी हो जाती है। ये देखिए जो मैंने स्पॉन्ज बेक किया है, इसकी जो ऊपर की लेयर है वो कितनी अच्छी बनी है और जाली भी कितनी अच्छी आई है। तो स्पॉन्ज को मैंने तीन लेयर में कट कर लिया है, ये देखिए। और हम चॉकलेट केक बना रहे हैं तो इसके लिए मैंने 50 ग्राम चॉकलेट लिया, डार्क चॉकलेट कंपाउंड लिया है और इसे मैं छोटे-छोटे पीसेस में कट करूँगी और डबल बॉयलर में इसे मेल्ट करूँगी। और अब मैंने ली है व्हिपिंग क्रीम, मैंने ट्रोपोलाइट की व्हिपिंग क्रीम ली है 200 एम एल। और क्रीम को बीट करने से पहले आप याद रखिएगा कि जब आपको केक बनाना है, आपको क्रीम की ज़रूरत है, तो आपको एक डेढ़ घंटे पहले ही क्रीम को फ्रीज़र से निकाल के बाहर रख देना है। जब क्रीम एकदम मेल्ट हो जाए, एकदम लिक्विड हो लेकिन एकदम ठंडी हो, उस स्टेज पे आपको क्रीम को बीट करना है। और ये देखिए बीट करने के लिए मैं यूज़ करती हूँ कैंट का हैंड बीटर। ये 300 वॉट का है और इसे मैंने तेरह सौ रुपये में ऑनलाइन परचेज़ किया था। काफ़ी अच्छा है, छः सात महीने हो गए हैं मुझे इसे यूज़ करते हुए। जब भी आप हैंड बीटर ख़रीदें तो याद रखिए कि कम से कम बीटर 300 वॉट का होना चाहिए। इससे ज़्यादा का होगा तो चलेगा, लेकिन इससे कम नहीं होना चाहिए। और क्रीम को बीट करना है जब आपको, तो आप याद रखिएगा कि जो बीटर में जो पहली जो स्पीड होती है, धीरे-धीरे स्पीड आपको वन टू थ्री इस तरह से बढ़ानी है और क्रीम को बीट करना है। और इसके बाद क्रीम जब बीट हो गई है तो मैंने इसमें चॉकलेट ganache डाला है, जो चॉकलेट हमने मेल्ट करके रखी थी। चॉकलेट ganache मतलब मैंने उसमें क्रीम नहीं मिक्स की थी, सिर्फ चॉकलेट ही थी और उसे मैंने क्रीम में मिक्स कर दिया है।
और ये देखिए क्रीम रेडी हो गई है, स्पॉन्ज भी हमने कट कर लिया है। यह मैंने चॉकलेट गनाश ली है, पानी में मैंने चॉकलेट मेल्ट की है और मैंने जो आप देख रहे हैं ना छोटी से बाउल में मैंने रखा हुआ है वो चेरी है जिसे मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट करके रखा है। आज हम फिलिंग में चॉकलेट का, चॉकलेट के साथ चेरी फिलिंग भी यूज़ करेंगे। चेरी का जो टेस्ट है वो चॉकलेट केक में बहुत ही अच्छा आता है। तो अगर अभी तक आपने ट्राई नहीं किया तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। बोर्ड में मैंने थोड़ी सी क्रीम लगाई है, केक की फर्स्ट लेयर को रखा है और इसके बाद मैंने इसे सोक किया है पानी और चॉकलेट के मिक्स से और इसके बाद मैंने क्रीम लगाई है और इसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें चेरी और उसके ऊपर मैंने ganache भी डाला था, लेकिन शायद वो क्लिप रिकॉर्ड नहीं हो पाई। और ganache डालने के बाद मैंने इसकी दूसरी लेयर रखी है, सोक किया है और इसके बाद मैंने अच्छे से क्रीम लगाई है। क्रीम ये वही वाली है जिसमें हमने क्रीम में चॉकलेट ganache मिक्स किया था, ये वही वाली क्रीम मैं यूज़ कर रही हूँ। अच्छे से इवनली इसे स्प्रेड करेंगे और इसके ऊपर फिर से मैंने चेरी लगाई है। चेरी की एक अच्छी सी लेयर लगाएंगे जिससे जितनी भी लोग इसे जब इसे कट करें और इसका छोटा सा भी बाइट कोई लेना तो उसमें चेरी की फीलिंग आनी चाहिए, चॉकलेट का टेस्ट आना चाहिए। और इसके ऊपर फिर मैंने ganache लगाई है। आप चाहें तो पहले ganache स्प्रेड कीजिएगा, उसके बाद चेरी लगाइएगा, या पहले चेरी लगा के उसके बाद भी ganache लगा सकते हैं जिस तरह से मैंने लगाई है। और इसके बाद केक की थर्ड और लास्ट लेयर को रखेंगे, इसे अच्छे से सोक करेंगे। और सोक करने के बाद अब बारी आती है केक को क्रम कोट करने की। तो मैंने साइड में पाइपिंग बैग की हेल्प से क्रीम लगाई है और पैलेट नाइफ की हेल्प से इसे स्प्रेड कर रही हूँ। जहाँ भी थोड़ा सा गैप दिखे वहाँ पे आप क्रीम लगाते जाइए, गैप को फिल कीजिए। क्रीम को अच्छे से इवन करना है और इस स्टेज पे जितनी हो सके आप फिनिशिंग देने की कोशिश कीजिए। ये देखिए जिस तरह से मैं कर रही हूँ, एकदम आराम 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 से आपको फिनिशिंग देनी है। जो पैलेट नाइफ आप यूज़ कर रहे हैं या स्क्रैपर यूज़ कर रहे हैं, एकदम लाइट हाथों से उसे मिक्स करना है, कोई जल्दी नहीं है। इस स्टेज पे अगर आप पैलेट नाइफ आप थोड़ा सा प्रेशर दे के अगर आप यूज़ करेंगे ना तो जो बीच में हमने फिलिंग लगाई है ना वो दूसरे साइड से निकलने लगती है। इसलिए हमेशा ही केक में क्रम कोट करते वक्त या फाइनल फिनिशिंग करते टाइम आपको एकदम लाइट हैंड का यूज़ करना है, आपको प्रेशर बिल्कुल भी नहीं देना है। जितने लाइट हैंड से आप काम करेंगे ना फिनिशिंग आपकी उतनी ही अच्छी आएगी केक में। और इसके बाद क्रम कोट करने के बाद मैंने केक को फ्रिज में रखा था 20 मिनट के लिए और फ्रिज से निकालने के बाद अब हम इसमें फाइनल आइसिंग करेंगे। इसके लिए मैंने इसी पाइपिंग बैग से दोबारा क्रीम लगाई है वाइट कलर की। इसमें मैंने चॉकलेट ganache मिक्स नहीं किया था, ये एकदम वाइट क्रीम है।
और इसे भी हम अच्छे से स्प्रेड करेंगे। जहाँ भी थोड़े से होल्स दिख रहे हैं उन्हें फिल करेंगे पैलेट नाइफ की हेल्प से। फ्रेंड्स, अगर आपकी कोई और रिक्वेस्ट है या आप किसी और फ्लेवर का केक देखना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आपकी रिक्वेस्ट पे मैं वो वीडियो भी ज़रूर लेकर आऊँगी। और इसके बाद आइसिंग करने के बाद जो बची हुई क्रीम थी इसमें मैंने थोड़ा सा ganache डाला है और इसको थोड़ा सा डार्क कलर देंगे हम। ये केक जो हम रेडी कर रहे हैं ये ओम्ब्रे इफ़ेक्ट में है। ओम्ब्रे इफ़ेक्ट का मतलब होता है लाइट से डार्क शेड या डार्क से लाइट शेड। तो इसमें हम मैंने थोड़ी सी ही डार्क चॉकलेट मतलब जो ganache था वो मिक्स किया है और इसको लाइट शेड दिया है। और केक के एकदम साइड पे मतलब वॉल पे एकदम मिडिल पे मैंने ये क्रीम लगाई है और इसे हम मिक्स करेंगे इस तरह से। और इसके बाद जिस क्रीम में हमने ganache डाल के कलर दिया था लाइट कलर, इसमें मैंने थोड़ी सी और ganache डाल के इसको थोड़ा सा डार्क कलर दिया है। मैंने 50 ग्राम चॉकलेट ली थी और देखिए पूरी 50 ग्राम चॉकलेट इसमें लग गई है। और इसे है मैंने अच्छे से मिक्स किया और यही कलर हमें चाहिए था। और इसको केक के एकदम नीचे साइड मैंने लगाया है, एकदम बॉटम पे, जहाँ पे हम बॉर्डर बनाते हैं ना वहीं पे। ये देखिए, तो इस तरह से जो केक का टॉप का कलर है वो वाइट हो गया, मिडिल में थोड़ा सा डार्क हो गया चॉकलेटी, और एकदम नीचे की साइड थोड़ा डार्क चॉकलेट हो गया। इस तरह से ये लाइट से डार्क इफेक्ट आया हमारे केक में। आप चाहें तो अगर आप किसी और फ्लेवर का केक बना रहे हैं तो आप इसे किसी भी कलर में यूज़ कर सकते हैं, purple colour, green colour, pink colour, इस तरह से डार्क शेड लाइट शेड में आप कर सकते हैं। इससे केक का इफ़ेक्ट बहुत ही अच्छा आता है और बहुत ही सुंदर लगता है केक देखने में। और ये देखिए नीचे की साइड जहाँ भी मुझे थोड़े से होल्स दिख रहे थे उन्हें मैंने दोबारा से फिल किया है डार्क कलर की क्रीम से। और इसके बाद फिर से मैंने शीट वाला स्क्रेपर लिया है और इसे हम अच्छे से घुमा देंगे एक बार। शीट स्क्रेपर का यूज़ करते टाइम आपको अपना हाथ एक ही जगह पे रखना है और टर्न टेबल को घुमाते जाना है। और इसके बाद मैंने गोल्डन स्प्रे लिया है और इसमें थोड़ा सा स्प्रे कर रही हूँ मैं। एक जगह पे थोड़ा सा स्पॉट आ गया है। कभी-कभी होता है ना थोड़ा सा एकदम से जब पंप होता है तो थोड़ा सा ज़्यादा निकल जाता है, तो एक जगह पे थोड़ा सा ज़्यादा आ गया है। और यहाँ पे मैंने इसलिए स्प्रे किया है क्योंकि इसके ऊपर जब हम चॉकलेट लगाएंगे तो उसके ऊपर गोल्डन गोल्डन ना आ जाए। और स्प्रे करने के बाद मैंने इसके ऊपर ganache लगाया है, ड्रिपिंग की है एक तरह से। मैंने चॉकलेट ganache को पाइपिंग बैग में फिल किया है, छोटा सा कट करके मैंने इसके ऊपर लगाया है और साइड में ड्रिपिंग की है।
इसके बाद चॉकलेट को टॉप पे अच्छे से स्प्रेड करने के लिए मैंने गर्म पानी लिया है और गर्म पानी में अपनी पैलेट नाइफ को डिप कीजिएगा और उसके बाद चॉकलेट को स्प्रेड कीजिएगा। ये देखिए, चॉकलेट अच्छे से स्प्रेड कर दी है मैंने। और अब बारी आती है केक बोर्ड को क्लीन करने की। तो इसके लिए मैंने टिश्यू पेपर लिया है और इसकी हेल्प से बोर्ड के ऊपर जो भी साइड में एक्स्ट्रा चॉकलेट लगी हुई है वो हम साफ़ कर देंगे। और अब केक बोर्ड तो क्लीन हो गया है और अब हम केक के टॉप पे थोड़ा सा डेकोरेशन कर लेते हैं। इसके लिए मैंने क्रीम में जो chocolate ganache बची हुई थी ड्रिपिंग के बाद पाइपिंग बैग में, वो सारी ही मैंने यहाँ पे मिक्स कर दी है। और इसके बाद क्रीम को मैंने दो पाइपिंग बैग में नोज़ल लगा के फिल किया है। एक में मैंने नोज़ल लगाया है एन वन नोज़ल, जिससे मैं ये रोजेट बना रही हूँ। ये देखिए, और छोटे छोटे स्टार्स जैसे बनाए हैं मैंने। और जो छोटा वाला मैंने स्टार नोज़ल लिया था, क्लोज स्टार नोज़ल, उससे भी मैं छोटे छोटे स्टार्स बना रही हूँ केक के साइड पे। ये देखिए, ये डिज़ाइन मुझे कस्टमर ने ही भेजी थी, तो बस उसी को मैच कर रही हूँ मैं। ये देखिए, इस तरह से मैंने छोटे छोटे स्टार्स बनाए हैं। और आप सोच रहे होंगे कि केक मैंने थोड़ा सा साइड पे क्यों रखा है। जिस साइड पे मैंने ये रोज़ वगैरह बनाए हैं केक की वॉल पे, उस साइड मैंने बोर्ड को थोड़ा सा ज़्यादा स्पेस दिया है, केक को वहाँ से मैंने थोड़ा सा साइड में किया है, जिससे कि जब हम केक को बॉक्स में रखें तो ये रोज़ जो है वो बॉक्स से टच ना हो और हमारा केक डैमेज ना हो। और इसके बाद जो रोज़ेस बनाए हैं हमने ऊपर, उसके ऊपर मैंने गोल्डन शुगर बॉल्स रखी हैं और थोड़ा सा गोल्डन स्प्रे किया है। और ये देखिए, हमारा हाफ के जी का chocolate cakechocolate cake बनके रेडी है। और अब मैंने जो रोजेट बनाए थे उसके ऊपर मैंने गोल्डन शुगर बॉल्स ऐड किए हैं। और जो छोटे वाले हमने स्टार्स बनाए थे उसमें मैंने छोटे वाले गोल्डन बॉल्स लगाए हैं। और इसके बाद जो रोजेस हमने बनाए थे उसके ऊपर मैं थोड़ा सा गोल्डन स्प्रे कर रही हूँ, जिससे कि इसमें एक अच्छी सी शाइन आए। ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा हाफ के जी chocolate cakechocolate cake बन के रेडी है। उम्मीद करती हूँ आपको आज के केक का डेकोरेशन पसंद आया होगा। अगर थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो जाने से पहले वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल हो तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए डेकोरेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय।